Welcome to MLT lab. Triglycerides test kya hai, क्यों किए जाते हैं, बढ़ने से कौन सी बीमारी होगी, प्राइस और normal range कितना होता है, और यदि बढ़ गया है तो कम करने के क्या उपाय है, क्या हमें खाना चाहिए और क्या हमें नहीं खाना चाहिए। Triglycerides जो होता है ये एक प्रकार का कॉमन फैट है, यानी कि सबसे हार्मफुल फैट जो होता है वो triglycerides ही होते हैं। और ये जो है एक प्रकार का लिपिड है जो नॉर्मल अमाउंट में हमारे बॉडी में मौजूद होता है, लेकिन यदि नॉर्मल से ज़्यादा हो जाता है तो ये जो है हमें हार्ट अटैक और ब्रेन हेमरेज वगैरह के चांसेस वो ज़्यादा बढ़ जाता है। कोलेस्ट्रॉल और triglycerides दोनों ही फैटी सबस्टांसेस यानी कि लिपिड है। हालांकि triglycerides और कोलेस्ट्रॉल एक दूसरे से अलग है। ट्राइग्लाइसराइड जो होता है एक प्रकार का फैट है, लेकिन जो कोलेस्ट्रॉल होता है वो फैट नहीं है, ये एक वैक्सी लिपिड है। मोस्टली कोलेस्ट्रॉल हमारा बॉडी खुद बनाता है, यानी कि लीवर में बनता है और कुछ ही अमाउंट में हम बाहर से खाने के थ्रू लेते हैं। लेकिन जो है हंड्रेड परसेंट जो triglycerides होता है वो हमें बाहर से ही मिलता है, हम बाहर से जो भी खाना खाते हैं उसके थ्रू हम triglycerides लेते हैं। तो triglycerides जो होता है वो एक प्रकार का स्टोर एनर्जी है, यानी कि हम जो भी खाना खाते हैं उन सभी में कुछ ना कुछ अमाउंट में शुगर होता है, कैलोरी होता है या ऑयल होता है, तो जो नॉर्मल बॉडी फंक्शन के लिए तो ज़रूरी होता है, लेकिन जब नॉर्मल से ज़्यादा हो जाता है तो ये जो नॉर्मल से ज़्यादा हो जाने से क्या हो जाएगा, जो एक्सेस हो जाएगा, जो एक्सेस हो जाएगा, जो अनयूज्ड कैलोरी होगा या शुगर होगा या अल्कोहल होगा या हमारा तेल हो गया, ऑयल होगा, तो ये सभी जो क्या होता है कि हमारा जो फैट सेल्स होता है उसमें जाके ये डिपॉजिट हो जाता है और डिपॉजिट होकर के ये क्या होता है triglycerides में फिर ये कन्वर्ट हो जाता है। तो मतलब ये हुआ कि जो भी हम कैलोरी लेते हैं या शुगर लेते हैं या तेल लेते हैं वो सभी जो होता है वो हमारे बॉडी के अंदर triglycerides में कन्वर्ट, लगभग हर खाने में triglycerides होते हैं, चाहे नॉर्मल खाना खाओ या कुछ भी हो, हर एक खाने में triglycerides होते हैं। जितने भी प्रकार के तेल होते हैं उन सभी में triglycerides होते हैं, जैसे कि आपका सरसों तेल हो गया, रिफाइंड ऑयल हो गया, चाहे बटर हो गया या घी हो गया, उन सभी में triglycerides जो होता है वो काफ़ी होते हैं। तो एक चम्मच यदि हम ऑयल लेते हैं तो हमारा हमारे बॉडी के अंदर हंड्रेड एम जी जो triglycerides का वैल्यू वो बढ़ जाता है। ट्राइग्लाइसराइड टेस्ट मेजर करता है कि हमारे बॉडी के अंदर triglycerides जो होता है, यानी कि ब्लड में triglycerides का वैल्यू कितना है। तो जो नॉर्मली जो होता है triglycerides का वैल्यू हमारे बॉडी में वो डेढ़ सौ से कम होना चाहिए। यदि डेढ़ सौ से दो सौ के बीच में है तो इसको बॉर्डर लाइन माना जाएगा, यदि फिर दो सौ से पाँच सौ के बीच में है तो इसको हाई माना जाएगा, और यदि पाँच सौ से ज़्यादा है तो इसको वेरी हाई माना जाएगा, तब सीवियर कंडीशन हो जाता है। तो जब triglycerides का वैल्यू बढ़ जाता है तो उसको बोलते हैं हाइपर ट्राइग्लाइसीडीमिया बोलते हैं। तो ये देखा गया कि अगर काफ़ी दिनों तक किसी व्यक्ति को अगर तीन सौ एम जी से ज़्यादा triglycerides का वैल्यू रहता है बॉडी में तो उसका जो है उसको जो है हार्ट अटैक का जो चांसेस होता है, वो स्ट्रोक के चांसेस होता है, वो काफ़ी बढ़ जाता है।
Triglycerides बढ़ने से क्या होगा हमारे बॉडी में? देखिए, एक्सेस triglycerides जब होता है, यानी कि एक्सेस कैलोरी होगा, शुगर होगा या ऑयल होगा, तो ये triglycerides में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये जो एक येलो कलर का चिपचिपा पदार्थ बन जाता है। तो ये फिर क्या होता है कि हमारे जो ब्लड वेजल्स होते हैं, जहाँ पर ब्लड मूवमेंट होता है, आर्टरी होता है, उसमें जाके उसके वॉल पे जाके ये डिपॉजिट हो जाता है, जिसके वजह से जो सर्कुलेटिंग ब्लड होता है उसमें रुकावट पैदा करता है, जिसके वजह से जो है हमारा हार्ट और ब्रेन तक जो है ब्लड का सप्लाई सही से नहीं हो पाता है और हार्ट को ज़्यादा पंप करना पड़ता है ब्लड को सप्लाई करने के लिए, जिसकी वजह से जो हार्ट डिजीज़ वगैरह जो है हो सकते हैं, स्ट्रोक वगैरह, हार्ट अटैक वगैरह सब हो सकते हैं, बीपी वगैरह, शुगर वगैरह की समस्या हो जाती है। तो triglycerides के वैल्यू के बढ़ने से वैसे कोई लक्षण होते नहीं है, लेकिन यदि इसका वैल्यू जब कुछ ज़्यादा हो जाए तो फिर ये जो है हमारा जो है एब्डोमेन पेन वगैरह, नोजिया, वोमिटिंग वगैरह हो जाते हैं, जैसे कि स्वेलिंग हो गया लीवर में, स्प्लीन में स्वेलिंग हो जाता है। और ज़्यादा हो जाने से क्या होता है कि जो हार्ट तक जो है ब्लड सप्लाई कम हो जाता है, जिसकी वजह से चेस्ट पेन या फिर हार्ट अटैक हो जाएगा। फिर फिर ब्रेन तक यदि ब्लड का सप्लाई नहीं होगा, कोलेस्ट्रॉल के ज़्यादा होने से ब्रेन तक ब्लड का सप्लाई नहीं हो पाता है, हैं, तो फिर ब्रेन डैमेज वगैरह, स्ट्रोक वगैरह होने के चांसेस हो जाते हैं। जैसे कि आप इस डायग्राम में देख रहे हैं, ये जो हमारा क्या है कि नॉर्मल आर्टरी है जहाँ पर ब्लड फ्लो हो रहा है। तो जब हमारा triglycerides ज़्यादा हो जाता है हमारे बॉडी में, तो ये इस तरह से येलो कलर का एक चिपचिपा पदार्थ जो है उसके वॉल पे डिपॉजिट हो जाता है, जिसकी वजह से नॉर्मल ब्लड फ्लो में रुकावट पैदा होगा। फिर स्टेज वन जब बहुत ज़्यादा हो जाता है तो इस तरह से होगा, या और भी बहुत ज़्यादा हो जाता है तो इस तरह से ये डिपॉजिट हो जाता है, जिसकी वजह से ब्लड सप्लाई करने के लिए जो स्पेस होता है वो कम कम रहता है, जिसकी वजह से ब्लड सप्लाई हमारे बॉडी में, ब्रेन में, हार्ट में नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से हार्ट अटैक, ब्रेन हेमरेज वगैरह हो जाता है। तो ये जो है जैसे कि आप देख रहे हैं इस तरह से जो है चिपचिपा पदार्थ जो है हमारे बॉडी में बन जाता है, इस तरह से बन जाता है, चिपचिपा वॉल पर जमा हो जाता है और ब्लड सप्लाई को रुकावट पैदा कर देता है triglycerides. Triglycerides के वैल्यू के बढ़ने से हार्ट डिजीज़ हो सकता है, जैसे कि मैंने पहले बताया कि हार्ट डिजीज़, स्ट्रोक वगैरह जैसे हार्ट अटैक, ब्रेन हेमरेज हो सकता है, मोटापा हो सकता है, ये हमारे बॉडी में जो है वो डिपोजिट पेट में या फिर हमारे जो हर एक मसल्स में ये डिपॉजिट हो जाएगा फैट के रूप में, तो मोटापा हो जाएगा, ब्लड प्रेशर हो बढ़ जाएगा, उसके ब्लड शुगर भी हो सकता है, पेनक्रियाटाइटिस एक बीमारी होती है जो triglycerides के वैल्यू के बढ़ने से हो सकता है। उसके बाद हाइपोथायरॉयडिज्म जो है वो हो जाता है, यानी कि जो थायराइड होता है, थायराइड की बीमारी हो सकती है। तो इसका टेस्ट करने के लिए जो क्या क्या चाहिए होता है, इस टेस्ट को करने के लिए जो है वो ब्लड सैंपल की ज़रूरत पड़ती है, यानी कि सीरम सैंपल की ज़रूरत पड़ती है। और सीरम सेपरेटिंग ट्यूब जो होता है येलो कलर का, लेवेंड येलो कलर का, उसमें हम इसमें कलेक्ट करते हैं। और 12 घंटे की जो फास्टिंग ब्लड सैंपल होता है वो रिक्वायर्ड होता है, क्योंकि खाने के बाद जो triglycerides के वैल्यू बढ़ जाता है, इसलिए खाने के बाद ये टेस्ट नहीं करवाया जाता है। 12 घंटे fasting blood sample morning sample करवाया जाता है। रिपोर्ट आपको पाँच से छः घंटे में मिल जाएगा। और इसका जो प्राइस है, यदि सिंगल triglycerides करवाते हैं तो 200 से 250 रुपये, लेकिन ये एल जो होता है, लिपिड प्रोफाइल होता है, उसके अंदर जो है ये टेस्ट जो होता है, जो लिपिड पैनल टेस्ट होता है, उसके अंदर ये टेस्ट ऑलरेडी होता है। कोलेस्ट्रॉल हो गया, Total cholesterol, HDL cholesterol, LDL cholesterol, triglycerides, ये सब इसके अंदर होते हैं, लेकिन अलग से भी ये doctor कर। यदि triglycerides का वैल्यू आवश्यकता से ज़्यादा हो गया तो इसके कम करने के क्या उपाय है? तो कम करने के यही उपाय है कि triglycerides का जो सप्लाई है हमारे बॉडी में जो सप्लाई होती है उसको कम करना चाहिए। जैसे कि ऑयली चीज़, जितने भी ऑयली चीज़ है तो उसको हमें कम करना चाहिए। शुगर वाली चीज़ है तो उसको हमें कम खाना चाहिए। अल्कोहल हमें कम लेना चाहिए। जो सिंपल कार्बोहाइड्रेट वाली जितने भी चीज़ है उसको हमें कम लेना चाहिए। एक्सरसाइज जो है हमें रेगुलरली करना चाहिए, जिसकी वजह से जो स्टोर एनर्जी है वो बॉडी यूज होता रहे, हमारा फैट कम होता रहे। उसके बाद जो है वज़न कम होना चाहिए, हम कम करने के लिए सोचना चाहिए। जो अनसेचुरेटेड फैट होता है वो हमें लेना चाहिए। जो ट्रांस फैट जो होता है वो अवॉइड करना चाहिए। उसके बाद जो ओमेगा थ्री फैटी एसिड जो लेना चाहिए, उसके वजह ओमेगा थ्री फैटी एसिड लेने से जो है वो triglycerides यानी कोलेस्ट्रॉल जो हमारे बॉडी में कम होता है। जो नियासिन होता है उसके लेने से जो है कम होता है। यदि आपने सप्लाई भी बंद कर दिया triglycerides का, एक्सरसाइज भी कर रहे हैं, फिर भी यदि आपका triglycerides का वैल्यू बढ़ा हुआ है तो फिर आपको doctor से संपर्क करना चाहिए, फिर आपका treatment वगैरह करवाना चाहिए, नहीं तो हार्ट अटैक, ब्रेन हेमरेज के चांसेस जो है वो बढ़ जाते हैं। तो।